सर सभी लोग मिल के मारे हैं हमारे बहन को।
तो कैसे मारे हैं, क्या किया?
वो सर फांसी दिए उनको।
टांगे
वो बार बार दहेज के लिए मांग कर रहे थे।
तो दहेज के लिए मतलब क्या मांगते थे?
बाइक दे दो बाइक दे दो। पापा बोले कि वहाँ बाइक दिलवा देंगे दो तीन महीना।
हम नगरा पुलिस के बहुत सम्मान करना चाहेंगे क्योंकि नगरा पुलिस ने इन लोगों के आवेदन पर त्वरित कार्रवाई करते हुए और इनका मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया है। एक गरीब की बेटी की चली गई जान, एक गरीब की बेटी को दहेज के लालची लोगों ने गला दबाकर मार डाला। ये देखिए दोस्तों, हम आपको दिखा रहे हैं, ये घटना बलिया से निकल कर के आ रही है, बलिया के एक छोटे से गांव से निकल कर के आ रही है। ये देखिए, ये दीवार है उस बिटिया के घर की जिसको दहेज लोभियों ने जान ले ली, उस बिटिया की जान ली। और इसका ये सबूत है, ये देखिए यहाँ पर ये शुभ विवाह लिखा हुआ है और किस्मत से ये मिटा हुआ नहीं है। ये 27 नवंबर 2022 को इसी घर के एक बिटिया की शादी नगरा में होती है और ये किशोरगंज का इलाका है। क्यों भैया, किशोरगंज का?
हाँ सर, किशोर भाई।
ये किशोरगंज कहलाता है, ये भी नगरा थाने में है। यहाँ पर जो है इस तरीके की घटना निकल कर के सामने आ रही है कि 27 नवंबर 2022 को बिटिया की विधिवत हंसी खुशी शादी की जाती है और ये माना जाता है कि हमारी बिटिया जो है वो अपने जीवन में, अपने ससुराल में बहुत खुश रहेगी। लेकिन शादी के तीन महीने बाद से ही दहेज लोभियों के की लालच बढ़ जाती है और लालच इस तरीके से बढ़ती है कि उन्होंने सीधी सीधी मांग रख दी कि हमको एक बाइक चाहिए, एक मोटरसाइकिल चाहिए, जबकि विवाह होते समय, विवाह के तय होते समय इस बात की वो नहीं थी, कोई बातचीत नहीं थी कि हम आपको मोटरसाइकिल देंगे। लेकिन बाइक के चक्कर में, मोटरसाइकिल के चक्कर में उस बिटिया की गला दबा करके हत्या दी गई। इस तरीके का आरोप जो है यहाँ के परिवार वाले लगा रहे हैं। पुलिस ने भी इस बात की लगभग पुष्टि कर ली है और मुकदमा भी कायम हो चुका है। हम आइए, हम उनके घर वालों से बात करते हैं। भैया, क्या नाम है आपका?
पंकज शर्मा।
पंकज जी, आप कुसुम के क्या लगते हैं?
भाई हैं।
भाई हैं। तो एक बात बताइए कि आप लोगों ने जब 27 नवंबर को बातचीत, शादी की, तो उसके बाद कितने दिन तक आपकी बहन सुखी रही वहाँ?
वही सर दो तीन महीना।
दो तीन महीने के बाद क्या दिक्कत आने लगी?
वो बार बार दहेज के लिए मांग कर रहे थे।
तो दहेज के लिए मतलब क्या मांगते थे?
बाइक दे दो बाइक दे दो। पापा बोले कि वहाँ बाइक दिलवा देंगे दो तीन महीना रुको। पापा बाइक दिलवाने के लिए आ आ रहे थे अभी, सोचे कि जाएंगे तो बाइक दिलवा देंगे, ठीक है सर।
हम्म।
फिर वो बीच में मार दी है उनको।
अच्छा, ये घटना कैसे हुई, क्या बताया? जैसे शुरू शुरू में उन्होंने क्या बताया कि आपकी बहन को क्या हुआ?
सर हमको चार बजे चार बजकर चौबीस मिनट पर कॉल आया कि तुम्हारी बहन का बहुत तेज़ तबीयत ख़राब है, आ जाओ। उसके बाद चार बज के इकतीस मिनट पर कॉल आया कि तुम फातिमा आओ। फिर पाँच बज के तीस मिनट पर बोल रहे हैं कि तुम्हारी बहन का मृत हो गया। फिर सर हम कॉल मिलाते रह गए, फ़ोन एक भी नहीं उठाए वो। एक बार उठाए गलती से भी तो बोले कि हम पास आए हैं। फिर पासा सर कितने बजे थे बता रहे हैं हम, छः बज के पाँच मिनट पे, छः बज के पाँच मिनट पे पासा थे। उसके बाद सर ग्यारह दस साढ़े दस बजे करीब फिर फ़ोन किए तो वो नहीं आए थे, अभी लाश लेकर नहीं आए थे। फिर हम कंप्लेन किए, सौ नंबर बुलाए, उसके बाद फिर लाश आई।
एक घंटे में हो गया सब कुछ और इस केस को दबाने का बहुत भरपूर प्रयास किया गया। जैसा कि आ, ये शर्मा जी जो है वो आरोप लगा रहे हैं, इनके कहने के अनुसार है कि हर 10 मिनट 5 मिनट आधे घंटे पर फ़ोन करके और इनको बरगलाया जा रहा था, जबकि बच्ची की मौत हो चुकी थी।
हाँ सर, बच्ची को पहले ही मौत हो गई थी।
तो ये क्या बोल रहे थे कि हम इलाज करा रहे हैं, क्या करा रहे हैं?
बोल रहे हैं कि हम फातिमा हैं, लेके आ रहे हैं, बाकी लेके नहीं आ रहे थे वो लोग। और नहीं कहीं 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 इलाज भी नहीं हो रहा है सर।
तो मतलब ये, ये कहीं इलाज भी नहीं करा, मतलब गाड़ी में लेकर के उसको गोल गोल घुमा रहे हैं।
नहीं सर, वो झूठ बोल रहे थे, घुमा रहे थे सर।
तो इस इस बात के कोई सबूत नहीं मिले कि उन्होंने इलाज कराया।
सर कुछ कुछ भी हमको प्रूफ ही नहीं दिया, कुछ भी कागज़ ही नहीं दिया, कुछ भी नहीं है। तो सर हॉस्पिटल में जाएंगे तो कुछ तो मिलेगा ना, तो कुछ भी नहीं दिए वो लोग, कुछ नहीं सर।
अच्छा, कोई कागज़ पत्र नहीं है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम नगरा पुलिस के बहुत सम्मान करना चाहेंगे क्योंकि नगरा पुलिस ने इन लोगों के आवेदन पर त्वरित कार्रवाई करते हुए और इनका मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया है और किसी तरीके की परेशानी आपको पुलिस से नहीं।
नहीं सर, कोई परेशानी नहीं है
तो जब आप पुलिस के पास गए, आपने कंप्लेंट की तो क्या हुआ?
सर। कार्रवाई चालू कर दिए वो लोग।
अच्छा, कार्रवाई चालू कर दी। क्या कार्रवाई की?
वो ही सर कार्रवाई मतलब कि पकड़ उकड़ के बंद किया उनको, ठीक है।
हम्म।
मतलब अभी फ़िलहाल में तो धनंजय शर्मा को बंद किया है, मतलब जो बना ही है उनका ही बंद किए हैं।
ये धनंजय शर्मा मतलब जो आपकी बहन के पति थे,
हाँ, पति थे। अका सर सभी लोग मिल के मारे हैं हमारे बहन को।
तो कैसे मारे हैं, क्या किया?
वो सर फांसी दिए हैं उनको।
अच्छा, तो मतलब आपको पता है किस चीज़ से फांसी दी?
सर फांसी दिया है उसका क्या है ना, गला का सर हल्का काला था। हम हम देखे जब पोस्टमार्टम के लिए बुलाए कि पहचानो अपना बॉडी, तो मैं ऐसे किया तो देखे कि पूरा गला पर दागी है सर।
तो उसका कोई फ़ोटो वोटो है क्या आपके?
फोटो सर बहुत है हमारे पास।
देखिए दोस्तों, ये शर्मा जी के बताने के अनुसार ये कुसुम बिटिया के भाई हैं और इनके बताने के अनुसार इनकी बहन को शादी के मात्र तीन महीने बाद सिर्फ और सिर्फ इसलिए परेशान किया जाने लगा कि हमको एक बाइक चाहिए और बात बात पर उसकी सास प्रताड़ित करती थी, ऐसा कुछ आप बता रहे थे।
हाँ सर, बार बार ढोसती थी, रोज़ डांटती थी, वो रोज़ बताती थी मम्मी को। हमको तो जाते थे तो खुशी खुशी आती थी नज़र, बाकी मम्मी को रोज़ बताती थी।
हमें पता चला है कि एक दो दिन पहले आप अपनी बहन से मिलने गए थे, आपके परिवार के कुछ लोग, तो वो ठीक थे।
छब्बीस तारीख को सब हम गए थे, एक मेरा दोस्त गया था, वो सब सही था। सत्ताईस तारीख को फिर सुबह में कॉल भी आया, फ़ोन भी बात उत किए, उसके बाद शाम को फिर ऐसा ही कर दिए वो लोग।
और नगरा मार्केट में तो ये मतलब ये चर्चा खबरों में थी कि भाई उसको बंदर ने ढकेल दिया, इसका क्या मतलब?
हाँ सर, उनका खुद मतलब जो धनंजय के पिताजी हैं, बोलते थे कि बंदा ढकेल दिया, फिर बोल रहे हैं कि बेड पर से गिर गई है। ठीक है सर, ऐसे हमको मतलब जाते जाते पूछे उनसे तो बोले कि बंदर ढकेल दिया है।
बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, मोदी जी योगी जी इस तरीके से बेटी बचेगी, इस तरीके से जो है बेटी पढ़ेगी। ये दिखाइए, मोहल्ले वालों को दिखाइए जरा, ये ये पीड़ित पक्ष के दरवाजे पर इतने सारे लोग खड़े हुए हैं, सारे के सारे दुखी हैं। एक बच्ची मोटरसाइकिल के लिए यदि गला दबा करके उसकी जाती है तो बलिया पुलिस को, बलिया प्रशासन को किस तरीके की कार्रवाई करनी चाहिए? योगी जी आपको किस तरीके की कार्रवाई करनी चाहिए? इसी तरीके से बेटियां मरती रहेंगी तो कैसे बच पाएंगी बेटियां? हम इसकी माँ से बात करते हैं, इनकी मम्मी से बात कर रही है जरा हमारी।
हाँ, क्या नाम है आपका?
विदावती।
तो ये क्या हुआ आपकी बिटिया के साथ?
ओ बिटिया मेरी लड़की बोलती है सुबेर में कि मम्मी रात में को झगड़ा भ गए भइल बा, अपने खा पी के आराम करता, हमको बे खैले रख दे। मम्मी हम रोज दान दहेज खाती, दान दहेज खाती हमसे रोज हमारा सास झगड़ा करतड़ी। मम्मी हम कैसे ये घर में हम गुजर करब, मम्मी दान दहेज दे दो। उसके पिताजी के फिर फोन कर फोन करवी फोन करवी कि कुसुम के बहुत दिक्कत होता, उनका सास बहुत तकलीफ घर में दे तड़ी दान दहेज खातिर। बोलवन उनका पिताजी की का दान दा, तो एगो बाइक खातिर उनकर पिताजी टिकट रहल दूसरा दिने भी रात का गाड़ी धैले रहना ह कि हम आवत नहीं अपनी लड़की के हम भीख मांग के चंदा अगुई के हमारा नहीं खेपे में चंदा अगुई के अपनी लड़की के बाइक दे दे। वो भी सुबह काल हम वो लड़की के गला दबा के घर में सर जी मुआ दिले बाना जा, हमके कुछ पता नहीं के हमके भी फोन ना करूँ जा। भी लड़का से बोला था ना जा कि पंकज पैसा लेके आवा, तुम्हारा बहन का तबीयत खराब बा। फिर यहाँ से हम लोग जाता नहीं जा, फिर रास्ते में गइल माने जब बिहारा चटी पर फिर कहता ना तुम्हारा बहन गुजर गया। फिर घर उनके गईनी उन नगरा गइल बानी जा, कहना उनका पिताजी कि बानर मार दिहलस। फिर दूसरा बात कहना कि सीढ़ी पर से गिर गई लड़की। तीसरा बात कहना पलंग पर से लड़की गिर गई बे। हर बात में वो के दा- वो रोगिया इतना समाज बा उसको नैहर को आप लोग पूछ लीजिए कि लड़की का एक खुराक दवा ना हो तो लोग उसको दवा खिला तो खिलावे, उसको बीमारिया बना दिया, बीमारिया बना के उसको इजलाम खाली दान दहेज खातिर वो लड़की के हमारी फांसी पर चढ़ा दिया। जैसे हमारा लड़की चल गया उस सब परिवार मिल के हमारी लड़की के सजा दे के दान दहेज खातिर उ उको आ, प्राण ले लिए। साहब आप लोग से यह मिनती करते हैं कि जैसे हमारा अधीन प्राण गए थे भीख मांगा को लड़की को, उसमें वो धनी की धनी है, हम गरीब है। उ कहना कि हमके दान दहेज का जरूरी नहीं है। जब लड़की का शादी कर दियानी ओकरी बाद तीन महीना पर कहना कि हमके दान दहेज चाही। बात खोलनी कहनी मांग द जात, कहना गा- लड़की बोलते खाली गाड़ी चाही कुछ ना चाही। अब हम साहब हम इतना मजबूरी में कहाँ से तत्काल हम गाड़ी दी, जहिया कहले रहता हम इतना दान दहेज ले तो हम शादी करम, आ नती हमर पोसाई लै तो सपर लै तो उनकी घर में नथु की देले रहती, आ ना सपर लै तो हम भाग गई रहती। शादी कैला के बाद हम मजबूर पर गईनी भीख मांगा। तो आप लोग ताक लीजिए हमारा मड़ई का घर है, हम चंदा अगुई के तभी देवे के गाड़ी तैयार बानी कि नंथू के हम गाड़ी दे भी। तभी हमारी लड़की के कुल जाना मिल के सब परिवार गला दबा के फांसी लगा के जान ले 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 बाना जा हमके तभी।
गला दबा के फांसी दे करके जान ले ली, ये हम नहीं कह रहे हैं दोस्तों, ये बिटिया कुसुम बिटिया की का की माँ का बयान है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि घटना किस तरीके से हुई, हम प्रमाणित करने वाले नहीं हैं, लेकिन मीडिया रिपोर्टों के अनुसार उस बेटी की क्या की जो मौत हुई है वो दम घुटने से हुई है। और यदि इस तरीके की मेडिकल रिपोर्ट आ रही है कि बिटिया की मौत दम घुटने से हुई है, तो कहीं ना कहीं इनकी बातों में पूरी सच्चाई नज़र आती है। और हमें भी ऐसा ही लगता है कि मेडिकल रिपोर्ट में लिखा हुआ है।
Medical report Pankaj medical report.
Medical report में क्या लिखा हुआ है?
सर वही मतलब सिपाही जी से पूछे मतलब जो दुर्गा साहब हैं बोले कि फांसी है।
हम्म, हम्म, अच्छा, उन्होंने बोला कि फांसी है।
फांसी है।
दम घुटने से मौत हुई है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उसका गला दबाया गया। वो किस तरीके से दबाया गया है ये तो दबाने वाले जाने। दोस्तों, मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel unique news one. बहुत बहुत धन्यवाद।